प्रश्वाइब आप लोग को एक और कमाल की वीडियो में यहां पर बहुत सारे अप्लिकेशन के लिए नया अप्टेट है वो यहां पर फाइनली रिलीस करा दिया गया है और अगर आप लोगों यहां पर गेलेरी है उसको यहां पर इस्ट्रोल कर ले तो आपको इसके अंद कमाल का ले आउट है वो यहां पर देखने को मिलता है और इसके अंदर आपको एक मेप का नया फीचर है वो भी आपर एड किया गया है तो इसके बारे में भी मैं बताऊंगा आपको वीडियो में आगे तो गाइस वीडियो को पूरा देखना अगर आप लोग एक डिवाइ है वो यहां पर देखने को मिलता है गेलेरी अलफा अप्टेट सो आगे मैं आपको बताऊंगा कि इन सभी अप्लियेसन का लिंक है वो आपको कहां पर देखने को मिलेगा सो गेलेरी है उसको आप लोगों को यहां पर सिंपली इस्ट्रोल कर लेना है सो इसको यहां पर पूरा बताऊंगा आपको इस वीडियो में, वीडियो बहुती ज़ता है, आप लोग अपनी कोई भी इमेज है, उसकी लोकेशन है, वो यापर फाइंड कर सकते हो, अपने किसी भी डिवाइस के अंदर, पूरा बताऊंगा आपको इस वीडियो में, वीडियो बहुती ज़ता है, आप लंबी बन जाएगी, आप लोग खुद इसको यापर यूज कर सकते हो, अब गाइस बात करते हैं, सेकंड अप्टेट के बार में, जो कि आप लोगों को यापर देखने को मिलता है, पेकेज इस इसका भी एक नया अप्टेट है, जो कि आप रिलिस्क करा दिया गया है, अब जिन लोगों को पता नहीं है, मैं आपको बता देता हूं कि आप लोग कोई भी आपर अप्लिकेसन है, उसको आपर इस्टोल करते हो, चाहे वो फाइल मेनेजर हो, या फिर प्ले स्टोर से हो, अगर आप लोगों ने package installer का latest version है, वो यापर इस्टोल करके रखा होगा, तो अप्लिकेसन है वो फटा फट से आपर इस्टोल हो जाएगी, और कोई भी आपको बग की जो problem है, वो यापर देखने को नहीं मिलेगी, और गईस जो last update है, वो आप लोगों को यापर देखने को मिलता है, theme application, तो theme application के लिए भी एक नया update है, जो कि आपर release करा दिया गया है, आपको जो पहले bug की जो problem है आपर देखने को मिलती थी, वो यापर सोड़ हो जुकिए, आप लोग देख से तो फटा फट से यापर theme की जो page है, वो यापर open हो रहे हैं, तो ये वाला भी आप ल page का देखने को मिलते हैं, तो मैं तो ape vault है, उसको यापर use नहीं करता हूँ, Google feed है, उसको यापर use करता हूँ, तो अगर आप लोग यापर ape vault को use करते हो, तो इसको जरूर से आपर up to date रखना, अब guys last update है, वो आप लोगों को यापर देखने को मिलता है, MIUI launcher का, तो यहाँ प हो जाएगी, आपको जो bugs यहाँ पर देखने को मिलते हैं, वो यहाँ पर solve हो जाएगे, तो मेरे पास एक Redmi का भी device है, तो इसके अंदर आप लोग system launcher है, उसका नया update है, वो यहाँ पर install कर लेना है, फिलाल इसके अंदर कोई नई roam delivery है, तो मैं आपको install करके नहीं जाएगी, तो कली मैंने एक नया गरूप है, उसको यहाँ पर create किया है, तो आप लोग support कर सकते हो, इसको यहाँ पर join कर सकते हो, इसकी link है, वो आपको नीचे description में देखने को मिल जाएगी, आगे किसी भी Redmi and Poco device के लिए system update है, वो यहाँ पर release होगा, आपको सब समय आपर news ह है, वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, तो यहाँ पर आपको सबी की link है, वो मैंने आपर provide करा दिये, तो इसको जरूर से join कर लेना, इसका link है, वो आपको नीचे description में देखने को मिल जाएगा, गाईज अगर आप लोगों को एक कमाल की वीडियो पसंद आई, तो मतरम